Hello friends, welcome to Rozana foods. आज हम आपके लिए लेके आए हैं संडे स्पेशल रेसिपी जिसका नाम है egg sandwich. ये सभी को बहुत पसंद आएंगे, चाहे वो बच्चे हों या बड़े। तो फिर देर किस बात की, आइए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो ये देखिए, हमने छः उबले हुए अंडे लिए हैं। इसमें से हम दो अंडों को कट करेंगे। तो ये दो ले लिए हैं हमने। इसे इस तरह से कट करना है हमें और इसे हम साइड में कर देते हैं। अब ये बाकी के जो अंडे हैं इसे हमें बारीक बारीक कट कर लेना है। इसे बिल्कुल बारीक बारीक कट कर लेना है हमें। तो ये देखिए, हमने इसे बारीक बारीक कट कर लिया है। अब हम एक बड़ा बाउल लेंगे और इसके अंदर इसे डाल देंगे। अब हम इसके अंदर डालेंगे हाफ टी स्पून काली मिर्च का पाउडर, हाफ टी स्पून नमक, एक बड़ा बारीक कटा हुआ टमाटर, दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च, थोड़ा हरा धनिया, एक बड़ा प्याज जिसे भी हमने बारीक काट लिया है। इन सभी चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो ये देखिए, सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं। अब हम इसके अंदर डाल रहे हैं चीज़। अगर आपके पास फ्रेश मलाई है तो आप वो भी डाल सकते हैं, या फिर इसके अंदर मेयोनीज़ भी ऐड कर सकते हैं आप। इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो ये देखिए, चीज़ भी हमारा अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम ब्रेड के स्लाइस लेंगे। तो ये हमने ब्रेड के स्लाइस लिए हैं, इसके किनारे हमने अलग कर लिए हैं। अब हम जो हमने आधा अंडा किया था उसे ले लेते हैं। इसे हम इस तरह से उल्टा रखेंगे, ये देखिए। और हमारा जो हमने मिक्सचर तैयार किया है उसे हम आसपास इस तरह से लगा देंगे। अब इसके ऊपर ब्रेड का दूसरा स्लाइस रख देंगे, प्रेस कर देंगे थोड़ा सा। और अब हम चलते हैं गैस की तरफ। तो ये देखिए, गैस पर मैंने तवा चढ़ाया है और इस पे मैं लगा रही हूँ थोड़ा सा बटर। अब हम इस पर रखेंगे हमारी ब्रेड की स्लाइस जो हमने तैयार की थी। थोड़ा सा बटर हम इसके ऊपर भी लगाएंगे।
अब इसे नीचे से थोड़ा हल्का गोल्डन होने तक हम इसे फ्राई करेंगे। हल्का गोल्डन होने तक हम इसे सेकेंगे। नीचे से हमारा ब्रेड ब्राउन हो गया है। अब हम इसे पलट देते हैं। नीचे से भी हमें इसी तरह से इसे ब्राउन कर लेना है हल्का। नीचे से भी ये अच्छा गोल्डन हो गया है। अब हम इसे निकाल लेते हैं। तो ये देखिए हमारा Sandwich तैयार है। अब हम इसे काट कर देख लेते हैं। वाव, कितना अच्छा लग रहा है देखिए। तो ये देखिए इसी तरह से हम बाकी के सैंडविचेस भी तैयार कर लेंगे।
तो ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारे egg sandwich रेडी हैं बिल्कुल न्यू स्टाइल में। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और मेरे वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट्स करने में बिल्कुल कंजूसी ना करें। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Bye friends.